दिल्ली के उपराज्यपाल ने एक चिट्ठी लिखी है दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को और उसमें कहा है कि कई सारे प्रोजेक्ट ऐसे हैं जो बेवजह लेट किए जा रहे हैं। ऐसे ज़रूरी प्रोजेक्ट हैं, ज़रूरी अनुमतियां हैं जिनको सरकार को एक तय समय सीमा के अंदर दे देना चाहिए, लेकिन जानबूझकर उन्हें लटकाया जा रहा है। खासतौर पर यह आरोप लगाया गया है अरविंद केजरीवाल सरकार के मंत्रियों पर। जो चिट्ठी लिखी है वो कई पेजों की चिट्ठी है दिल्ली के उपराज्यपाल की, और उस चिट्ठी में कम से कम चार मसलों का तो साफ तौर पर जिक्र किया गया है। जो सबसे पहला मसला है वो है जुड़ा हुआ कि जो प्लास्टिक वेस्ट है उसको डिस्पोजल डिस्पोज करने के लिए एक पॉलिसी बनानी थी। वो पॉलिसी पिछले साल यानी साल 2023 से लगभग मई 2023 में वो सरकार के पास गई थी और वहाँ से अप्रूवल नहीं मिला है, जिसके कारण वो इम्प्लीमेंट नहीं हो पाई है, उस पर अमल नहीं हो पाया है। दूसरा जो सैनिटेशन से जुड़ा हुआ एक विषय है, सैनिटेशन यानी साफ सफाई से, उसमें डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को नोडल ऑफिसर बनाने का प्रावधान है। ये प्रस्ताव भी दिल्ली के उपराज्यपाल की तरफ से गया था और ये कहा गया था कि इससे दिल्ली का जो सफाई व्यवस्था है, दिल्ली की जो सफाई व्यवस्था है उसको और साफ सुथरा बनाना है, उसके लिए एक महत्वपूर्ण कदम है, क्योंकि अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को नोडल ऑफिसर बनाया जाएगा तो उसके अंदर में जो तमाम एजेंसियां आती हैं वो एक तरीके से कोऑर्डिनेटेड वे में एक साथ काम कर पाएंगी। उसे भी इस साल जनवरी में प्रपोजल के तौर पर, प्रस्ताव के तौर पर सरकार को भेजा गया, लेकिन उस पर भी सरकार की तरफ से मुहर नहीं लगाई गई। सरकार के पास वो भी मामला लंबित पड़ा हुआ है। तीसरा जो मसला है वो है Rajiv Gandhi super specially speciality hospital के गवर्निंग बॉडी का। उस पर भी अभी उसकी भी जो नियुक्ति है उसका मामला पड़ा हुआ है मंत्री के पास, ऐसा कहना है, और उसमें तो कई साल की देरी हुई है, ये आरोप उपराज्यपाल अपनी चिट्ठी में लगा रहे हैं। चौथा और जो मुख्य मसला है वो है ट्रिपल I T D के अधिकारी के वहाँ पर उनकी नियुक्ति का, उनको लाने का, वो भी मसला लगभग डेढ़ दो महीने से पड़ा हुआ है दिल्ली सरकार के पास। तो इन चार मसलों का जिक्र करते हुए, और भी इस चिट्ठी में कई सारे मसले हैं जो दिल्ली के उपराज्यपाल की तरफ से डाले गए हैं, और ये कहा गया है कि जो दिल्ली की पूरी व्यवस्था है उसमें अगर इस तरीके की लेट लतीफ़ी हो रही है तो कहीं ना कहीं उसका असर सीधे-सीधे सरकार पर और सरकार के कामकाज पर पड़ता है, और उससे जो ज़रूरी प्रोसेस हैं वो बेवजह रुक रहे हैं। तो ये गंभीर आरोप लगाया गया है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को जो चिट्ठी लिखी है उपराज्यपाल वी के सक्सेना ने, उसमें ये कहा गया है कि वो अपने मंत्रियों को निर्देशित करें, निर्देश दें अपनी तरफ से कि इस तरीके के मामलों को ज़्यादा देर लटकाएं नहीं। अगर वो लटकाते हैं तो जो बात उन्होंने लगातार अपनी चिट्ठी के जरिए कहा है कि इससे जो दिल्ली वाले हैं उनको जो सुविधाएं मुहैया करानी है उसमें बाधा आ रही है, उसमें रुकावट आ रही है और उस रुकावट को दूर करने की जिम्मेदारी मुख्यमंत्री होने के नाते अरविंद केजरीवाल की है। और अरविंद केजरीवाल चूंकि मुखिया हैं, दिल्ली के मुख्यमंत्री हैं, तो उन्हीं के अंदर तमाम जो अलग-अलग मंत्रालय हैं या मंत्री हैं वो आते हैं, उनको वो सारे मंत्री उनके लिए जवाबदेह हैं। इसीलिए वो अपने मंत्रियों को सीधे-सीधे निर्देश दे करके इन फाइलों को जल्दी से जल्दी क्लियर करवाएं। अब समझिए कि अब आने वाले समय में चुनाव है, चुनाव को लेकर के फिर आचार संहिता लागू हो जाएगी, उसमें कई महीनों का डिले होगा। तो क्या ये सब कुछ चुनाव से पहले जल्दी-जल्दी करवाना चाह रहे हैं वीके सक्सेना, या फिर अगर कोई प्रपोजल रोका गया है, कोई प्रस्ताव रोका गया है तो उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ी रही होगी जिसकी वजह से मंत्रियों ने रोका है। ये अपने आप में विशेष ध्यान देने की वजह है, क्योंकि इस पर दिल्ली सरकार का अभी तक कोई रिएक्शन नहीं आया, दिल्ली सरकार की तरफ से कोई आधिकारिक प्रतिक्रिया नहीं आई है। लेकिन साफ तौर पर लग रहा है कि ये उपराज्यपाल बनाम दिल्ली के मुख्यमंत्री विवाद में एक नया चैप्टर है।